क्या दोस्तों आप अपने YouTube channel को permanently delete करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को आप बिना स्किप के अंत तक ध्यान से देख लेना। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अब दोस्तों YouTube channel delete करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले दोस्तों आपको अपने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने अपने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लिया है। अब दोस्तों यूट्यूब ऐप ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको अपने YouTube channel लोगो पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऊपरी ऊपर लोगो दिखाई दे रहा होगा, तो आपको इस लोगो पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों लोगो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपने YouTube channel के नेम के जस्ट नीचे ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है मैनेज योर गूगल अकाउंट। तो दोस्तों आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, मैनेज योर गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक कर दिया है और दोस्तों उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप होम पेज पर हो, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको थर्ड नंबर पर जाना है, डाटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो दोस्तों आपको थर्ड नंबर पर चले जाना है डाटा एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर। अब दोस्तों डाटा एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करते जाना है और यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, डिलीट ये गूगल सर्विस है। आपको दोस्तों इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है क्योंकि हमें अपने YouTube channel को डिलीट करना है, ठीक है। तो दोस्तों आपको डिलीट ए गूगल सर्विस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैंने डिलीट ए गूगल सर्विस पर क्लिक कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको अपने YouTube channel के पासवर्ड लगाने हैं, ठीक है, अपने ईमेल आईडी के पासवर्ड लगाने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपने स्क्रीन लॉक से यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना स्क्रीन लॉक लगा दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने पासवर्ड लगाने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा और दोस्तों आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन शो होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेकंड नंबर वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यूट्यूब को वाला ऑप्शन। तो दोस्तों यूट्यूब के जस्ट आगे आपको डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इसी डिलीट वाले ऑप्शन पर सिंपली से क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। अब दोस्तों डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन देख सकते हैं, I want to hide my channel, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर आप सेकंड चैनल देख सकते हैं, I want to permanently delete my content. तो दोस्तों हमें अपने YouTube channel को permanently डिलीट करना है, तो आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पर इस एरो पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इस एरो पर क्लिक कर दिया है। अब दोस्तों एरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इन दोनों ऑप्शनों को टिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने दोनों ऑप्शनों को टिक कर दिया है। अब दोस्तों दोनों ऑप्शनों को टिक करने के बाद यहाँ पर आपको डिलीट माई कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैंने डिलीट माई कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। अब दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है आपको, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर शो हो जाएगी अपनी ईमेल आईडी, यहाँ पर देख सकते हैं। तो वही ईमेल आईडी यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपनी ईमेल आईडी डाल दिया है। अब ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे दिखाई दे रहा है डिलीट माई कॉन्टेंट। तो दोस्तों आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है, डिलीट माई कॉन्टेंट वाले ऑप्शन पर। तो यहाँ पर मैंने डिलीट माई कॉन्टेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा YouTube channel permanently delete हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपका एक से दो मिनट टाइम भी ले लेता है, तो आपको थोड़ा वेट करना भी पड़ सकता है, नहीं तो दोस्तों आपका तुरंत YouTube channel delete हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको YouTube channel delete करना आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक बाय।